नमस्कार मैं रभुनात प्रिशाद आज चर्चा कर रहा हूं स्री दिर्यंद्र कृष्ण सास्त्री जी के छोटे भाई स्री साली ग्राम गर्ग के करना में कि बागेश्वर धाम के बाबा स्री दिर्यंद्र कृष्ण सास्त्री का जिस तरह से महिमा मंडल कुछ टीवी चैनल क कर रहे हैं कुछ राजनतिक नेता कर रहे हैं और कुछ हिंदू शंगठन कर रहे हैं स्वाभाविक है कि उनके परिवार का रूत्वा का काफी बढ़ गया बागेश्वर धाम में कोई कार्चक्रम रखा गया था सामुहिक विवाह का अनसुची जाती के एक युवक की शाध लड़का लड़की दोनों के परिवार ने वहां पे सामुहिक विवाह में भाग लाने से इंकार कर दिया यह हिम्मत थी उन दोनों परिवारों की और ग्यारा फरवरी को घर पर शाधी का कार्चक्रम रखा गया यहा बात सालीग रामगर्ग को बरदास्त नहीं भी चुकि मानसिक्ता तो दबंग की स्वाविक तोर पर है उनकी वो चले गए कुछ मिजिया में तो ये भी आया कि उन्होंने काफी अभदर विहार किया क्योंकि अनसुची जाती का परिवार था इसलिए स्वाविक की ये काफी चर्चा का विशय बना और ये हथियार भी लहरा रहे थे इससे ज़्यादा दुखत बात क्या हो सकती है कि जिस सालीग राम गर्ग की उम्र सिर्फ 22-23 वर्स है उनकी इतनी बरी हिम्मत कि किसी अनसुची जाती के हां होने वाली साधी में जाकर उन्हें वक्हेरा खरा किया अभदर वियार किया परिवार के साथ उन्हें धम की दी मामला चुकि काफी चर्चित हो गया था इसलिए ये मामला तो थाना में जाना ही था मत्रतेश की जो समंदित थाने की पुलिस है उनके द्वारा एफाई यार किया गया जो सुचनाएं आई हैं उसमें अनुसुची जाती जन जाती जो अटुस्टीज एक्ट है उसके तहत भी धाराएं लगाई गई हैं सुहाविक तौर पर पुरा देश ना के वनमत्रतेश वन और राष्ट्रिय आजाद पारटी के अध्यक्ष ने आजाद समाज पारटी के राष्ट्रिय अध्यक्षरी चंद्रशेखर आजाद ने सरकार से उनके अविलंब गिरफताई की मांगी हैं मैं यह कहना चाहूंगा कि जो व्यक्ति काफी बरी शंख्या में जूटे हुए लोगों को प्रवचान देते हों उनके छोटे भाई इस तरह की गलत हरकत कर रहे हैं इस समद्ध में उनका क्या कहना है जब वो कहते हैं कि गरीब लोग हमारा प्रवचान सुनने के लिए आते हैं और वे तालिया पीटते हैं जिसके हमारे यहां भीर बढ़ती है तो इसने अच्छा लगता है मुझे यह कहने में कोई शंकोश नहीं, कि उनके यहां जो प्रवचन सुनने वाले लोग आते हैं, उनमें बहुत बरी शंख्या अनसुची जाती और अन्न पिछले वर्ग के परिवारों की हैं, मैं अनसुची जाते और अन्न पिछले वर्गों के परिवारों से जो लोग प् कि निश्चित जाती के परिवार में होने वाली साधी में इस तरह का उधम क्यों मचाया क्या वे हिंदू नहीं और अगर उन्होंने इनकार कर दिया कि सामुहिक विवाह आयवजर में भागने लें तो क्या यह उनका अपरात था निश्चित तोर पर मतपर्देश की सरकार से कि इस विशे को गम्हिरता से लिया जाना चाहिए ताकि किसी भी रसूखदार परिवार को इस तरह की गलत हरकत करने का की हिम्मत नहीं आए यह वीडियो आपको चाह लगा हो तो निश्चित तोर पर लाइक करें शेयर करें अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नह स्ट्रच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नुट्रिकेशन आप पूत्रत मिल जाए आप सभी लोगों के लिए सुब कामना है धन्यवाद जये